आठवीं स्कॉलरशिप के फुल कोर्स के वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Scholar Guide को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आठवीं स्कॉलरशिप की उर्दू ज़बानदानी में हमारा तीसरा यूनिट Amli Qawaid चल रहा है, जिसमें हमारा आज ज़ैली यूनिट है 3.8 जुमलों की किस्में। जुमलों की किस्में में हमें कुछ चीज़ें जहन नशीन रखनी है, किस तरह के जुमले होते हैं और उन जुमलों को जब हम सवालात में हल करेंगे तो किस बिना पर हम पहचानेंगे कि वो कौन से जुमले हैं। तो ये तमाम चीज़ों को हम इस सबक में सीखेंगे। तो देखते हैं कुछ चीज़ें हमें जहन नशीन करनी है। देखते हैं अल्फाज। हर ज़बान का अपना सूती निज़ाम होता है जिसमें आवाज़ों की तरतीब व बाज़ तरतीब से ऐसे मजमुए बनाए जाते हैं जिन्हें हम अल्फाज कहते हैं और अल्फाज को हुरूफ़ का मजमुआ करार दिया गया है। हम जो भी बात करते हैं वो हुर्फ़ों का मजमुआ है और हुर्फ़ों के मजमुए से ही अल्फाज बनते हैं। यानी हमारे जो हुर्फ़ है वो आवाज़ें होती है। मुख्तलिफ़ आवाज़ों को मुख्तलिफ़ हुर्फ़ दिए गए हैं, उनकी शक्लें दी गई है और उसी तरह से वो शक्लों को हम हुर्फ़ कहते हैं और वो हुर्फ़ से मिलकर जुमले बने, अल्फाज बने और अल्फाजों से मिलकर जुमला बना। देखिए, जुमला अल्फाज का वो मजमुआ है जिसमें अल्फाज उस तरतीब में हो कि पूरी बात समझ में आए, यानी एक बामानी फिर जुमला तैयार होता है। अल्फाज की एक ऐसी तरतीब होती है जिससे बात समझ में आती है, यानी बामानी जुमला बनता है, उसे हम जुमला कहेंगे। मसलन इल्म का हासिल करना हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, अच्छी किताब इंसान की बेहतरीन दोस्त है, तो ये जुमला हुआ। अब जुमले की भी मुख्तलिफ़ किस्में हैं जो कि आज का हमारा मेन टॉपिक है। बयानिया जुमला, इस्तिफ़हामिया जुमला, मुफर्रद जुमला, मुरक्कब जुमला और मखलूत जुमला। अब इसके भी बहुत सारे सब पॉइंट्स हैं। देखते हैं बयानिया जुमला पहले, वो जुमला जिसमें कोई बात बयान की जाए या किसी बात से इनकार किया जाए, इसे बयानिया जुमला कहते हैं। यानी जिसमें मुस्बत और मनफी दोनों तरह के जुमले होते हैं। इकबाल उर्दू के बुलंद पाया शायर गुजरे हैं, हमें बड़ों का अदब करना चाहिए, ये बयानिया जुमले हैं। अब बयानिया जुमले में मैंने जैसे बताई आपको मुस्बित और मनफी दो है, तो मुस्बित बयानिया जुमला यानी वो जुमला जिसमें किसी बात का इकरार हो उसे मुस्बित बयानिया जुमला कहते हैं, जिसे पॉजिटिव सेंटेंस हम इंग्लिश में कहते हैं। मसलन दौलत की परस्तिश से इंसान हकीर व ज़लील हो जाता है, हमें सबका ख्याल रखना चाहिए, वक्त अपनी रफ्तार से गुजर रहा है। तो ये जो है मुस्बित बयानिया जुमले हैं। अब मनफी बयानिया जुमले किसे कहेंगे कि वो जुमला जिसमें किसी बात का इनकार हो या मनफी पहलू ज़ाहिर होता हो उसे मनफी बयानिया जुमला कहते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता, तो ये नहीं से भी हम समझ सकते हैं कि वो मनफी जुमला है। मैं तो जालिम का साथ हरगिज़ नहीं दूंगा, जब तक तुम मेहनत नहीं करोगे कामयाब नहीं होंगे। तो ये जो है मनफी बयानिया जुमला है। अब देखते हैं इस्तिफ़हामिया जुमला।
इस्तफ़ामिया से हमें ध्यान में रखना है कि इसमें सवाल होता है। देखिए, जिस जुमले में कोई सवाल पूछा जाए, ऐसे जुमले को इस्तफ़ामिया जुमला कहते हैं। निशानदही के लिए ऐसे जुमलों में सवालिया निशान भी लगाया जाता है। हम सवालिया निशान अगर किसी जुमले में आता है तो उससे भी हम समझ सकते हैं कि ये इस्तफ़ामिया जुमला है। आपका नाम क्या है? आप कहाँ के रहने वाले हैं? इस तरह के सवालिया निशान आखिर में देना ज़रूरी है इस्तफ़ामिया जुमले में। अब इस्तफ़ामिया जुमले की भी तीन किस्में हैं। इस्तफ़ामिया इकरारी जुमला, इस्तफ़ामिया इनकारी जुमला, इस्तफ़ामिया इस्तख, इस्तख़ियारी जुमला। पहले देखते हैं इस्तफ़ामिया इकरारी जुमला। इकरार से समझ में आता है कि ये पॉजिटिव है। ऐसा जुमला जिसमें सवाल पूछा जाए और लफ्ज़ नहीं या ना मौजूद हो, लेकिन इस जुमले की मानी मुस्बित हो। यानी हम नहीं उसमें आ सकता है, लेकिन उस जुमले का मतलब जो है वो मुस्बित हो। ऐसा जुमला इस्तफ़ामिया इकरारी जुमला कहलाता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर देखिए, तरक्की करना कौन नहीं चाहेगा? यानी सबको चाहिए कि तरक, सब चाहते हैं कि तरक्की करे, इसका मतलब ऐसा होता है। तो ये मुस्बित जुमला है, लेकिन नहीं भी आया है तो भी ये मुस्बित जुमला है, इकरारी जुमला उसे कहेंगे। जैसे कि तरक्की करना हर कोई चाहेगा, है ना, इसका मतलब होता है। अब जंग आज़ादी में क्या उलेमा ने कुर्बानियाँ नहीं दी? यकीनन कुर्बानियाँ दी है। तो यहाँ पर इसे हम कहेंगे इस्तफ़ामिया इकरारी जुमला। अभी उसी तरह से है इस्तफ़ामिया इनकारी जुमला, यानी ऐसा जुमला जिसमें सवाल हाँ में किया गया हो, लेकिन सवाल करने वाला ये बताना चाहता हो कि इसका जवाब नफ़ी में है, ऐसे जुमले को इस्तफ़ामिया इनकारी जुमला कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम मिसाल देखेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि बग़ैर मेहनत किए भी कोई पास हो सकता है, यानी बग़ैर मेहनत के कोई भी पास नहीं हो सकता। तो ये इनकारी जुमला है, यानी उसमें हम सवाल से ही ऐसे समझ में आए कि वो उसका जवाब नफ़ी में होगा। मैं तुम लोगों को छोड़कर कहाँ जाऊँगा, यानी मैं तुम लोगों को छोड़कर नहीं जाऊँगा। तो इस तरह से इसे हम कहेंगे इस्तफ़ामिया इनकारी जुमला। आगे है अमरिया जुमला, सॉरी इस्तफ़ामिया इस्तख़ियारी जुमला। ऐसा जुमला जिसमें सवाल करने वाला कुछ मालूमात हासिल करना चाहता हो, उसे इस्तफ़ामिया इस्तख़ियारी जुमला कहते हैं। मिसाल के तौर पर ताजमहल किस शहर में है, तो देखिए ये सवाल ही पूछने में ये तीसरी किस्म है उसकी कि उसमें जो पूछने वाला है वो कुछ मालूमात हासिल करना चाहता है, तो उसे इस्तफ़ामिया इस्तख़ियारी जुमला कहते हैं। जैसे कि ताजमहल किस शहर में है, तुम्हारा नाम क्या है, तो ये इस्तफ़ामिया जुमला ज़रूर है, लेकिन उसकी जो सब टाइप है इस्तख़ियारी जुमला है वो।
अगला है अमरिया जुमला। अम्र से ही ज़ाहिर होता है कि ये हुक्म है। फ़ेल की ऐसी शक्ल जिसमें हुक्म दिया जाए, दरख्वास्त की जाए या नसीहत की जाए, ऐसे जुमले को अमरिया जुमला कहते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर खाना वक्त पर खाओ, उस्ताद का अदब करो, ये सवालात याद करो, जाओ काफ़िले की खबर लाओ। तो ये है अमरिया जुमले। अब नहीं जुमला, ऐसा जुमला जिसमें किसी काम की मुखालफत की जाती हो। नहीं सही समझ में आना चाहिए कि ये जो है किसी काम की मुखालफत की जाती हो, ऐसे जुमले को नहीं जुमला कहते हैं। नहीं जुमला जो है वो किसी भी काम के ना करने का हुक्म भी देता है। जैसे कि झूठ मत बोलो, फूल मत तोड़ो, उधर मत जाओ, बुरा मत बोलो, है ना। यहाँ पर इससे क्या जाहिर होता होता है कि ये नहीं जुमला जो है वो किसी भी काम का ना करने का हुक्म देता है। कोई अगर हुक्म दे रहा है तो वो नहीं जुमला होता है, यानी झूठ मत बोलो, फूल मत तोड़ो, इधर मत जाओ, बुरा मत बोलो, इस तरह से। अब है फ़जाइया जुमला। फ़जाइया अलामत जो होती है, जैसे हमने हम रमूज़ औक़ाफ़ में उस, उसे पढ़ेंगे कि फ़जाइया अलामत भी होती है, तो फ़जाइया जुमला जो है फ़जाइया अलामत से ही पहचाना जा सकता है। जैसे कि इस्तिफ़हामिया जुमला सवालिया निशान को देखकर पहचान सकते हैं, उसी तरह से फ़जाइया जुमला जो है वो फ़जाइया अलामत को देखकर भी पहचाना जा सकता है। ऐसा जुमला जिसमें हैरत, अफसोस, रंज, खुशी या किसी और जज्बे का इजहार किया गया हो, तो ऐसे जुमले को फ़जाइया जुमला कहते हैं। मिसाल के तौर पर वाह कितना खूबसूरत परिंदा है, तो यहाँ पर फ़जाइया अलामत भी है और यहाँ पर खुशी का भी इज़हार हो रहा है। अफसोस तुमने वक्त पर काम नहीं किया, यानी ये अफसोस, रंज वगैरह की का जुमला होगा। उफ़ कैसी भयानक रात है, आहा कितना प्यारा बच्चा है। तो ये इस तरह के जो अल्फाज आते हैं तो उससे भी हमें फ़जाइया जुमले का होना समझ में आता है। तो ये फ़जाइया जुमले हैं। अगला देखते हैं मुफर्रद जुमला। ऐसा जुमला जिसमें एक फ़ेल हो और वो मानी पूरा पूरा अदा करे, उसे मुफर्रद जुमला कहते हैं। मिसाल के तौर पर है मैं कल दिल्ली जाऊंगा, दिल्ली जाऊंगा, ये इसमें एक फ़ेल होता है। आज का दौर कंप्यूटर का दौर है, तो ये जो है मुफर्रद जुमले हुए। अब मुरक्कब जुमले किसे कहेंगे? ऐसा जुमला जिसमें एक से ज़ायद फ़ेल हो और हर फ़ेल का फ़िक्रा अपनी जगह मानी पूरा पूरा अदा करे, उसे मुरक्कब जुमला कहते हैं। जैसे कि ख़त लिखना एक फ़न है और अच्छी ज़िंदगी बसर करना भी एक फ़न है। तो यहाँ पर दो मुफर्रद अलग अलग जुमले हैं और वो मिलकर एक जुमला बना है पूरा, जिससे दो जो फ़िक्रे हैं वो अपनी अपनी जगह पूरा पूरा मानी देते हैं। जैसे कि ख़त लिखना एक फ़न है, ये एक पूरा मुकम्मल मानी वाला जुमला है, और अच्छी ज़िंदगी गुजारना बसर करना भी एक फ़न है, ये भी एक मुकम्मल फ़िक्रा है जो कि मानी पूरा पूरा अदा करता है। तो इसे हम मुरक्कब जुमला कहेंगे। मकान की असर नौ तामीर कर दी जाए और तमाम घोंसले बंद कर दिए जाए। तो देखिए यहाँ पर भी दो अलग अलग फ़िक्रे हैं जो कि अपने मानी पूरे पूरे अदा करते हैं, दोनों एक दूसरे पे डिपेंड भी नहीं है। तो इसे हम कहेंगे मुरक्कब जुमला। अब अगला है मखलूत जुमला। ऐसा जुमला जिसमें एक से ज़ायद फ़ेल हो और एक फ़ेल का फ़िक्रा मानी मुकम्मल करने के लिए दूसरे फ़ेल के फ़िक्रे का मोहताज हो, उसे मखलूत जुमला कहते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर गालिब ने वो अंदाज़ तहरीर ईजाद किया कि मुरासले को मुकालमा बना दिया। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि उर्दू के लिए क्या काम करें। तो उर्दू के लिए क्या काम करें, अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं। तो क्या पूछते हैं? उर्दू के लिए क्या काम करें। या फिर एक फ़ेल का फ़िक्रा मानी मुकम्मल करने के लिए दूसरे फ़ेल के फ़िक्रे का मोहताज होता है। ये यहाँ पर दिखाया गया है। यहाँ पर अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं, क्या पूछते हैं? उर्दू के लिए क्या काम करें। तो इस तरह से ये एक दूसरे पर जो है वो डिपेंड रहते हैं। अगला देखते हैं, सवालात है। अब अब हम कुछ सवालात हल करेंगे ताकि हमें समझ में आ जाए जुमले की किस्में कौन कौन सी है। दर्ज ज़ैल जुमलों से मुफर्रद जुमले की शनाख्त कीजिए। अब यहाँ पर हमें मुफर्रद जुमला पूछा गया है। अभी अभी हमने पढ़े हैं कि मुफर्रद जुमला ऐसा जुमला जिसमें एक फ़ेल हो और वो मानी पूरा पूरा अदा करे। जैसे कि यहाँ पर हम ऑप्शंस पढ़ते हैं, मैं और मुदस्सर अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। जब मेरी मुलाकात सलाम बिन रज़ाक साहब से हुई तो मैं बहुत खुश हुआ। तरक्की करना हो तो हम सबको मिलकर मेहनत करना पड़ेगी। अरहम अच्छा पढ़ता है। तो देखिए यहाँ पर पहले, दूसरे और तीसरे में एक से ज़ायद फ़ाइल मौजूद है, इसलिए चार वाला मुतबादिल हमारा सही है, अरहम अच्छा पढ़ता है। चार नंबर वाला दायरा हम फिल करेंगे। अगला है दर्ज ज़ैल जुमले की किस्म पहचानिए और निशानदही कीजिए। आपको कौन सा मजमून पसंद है? यहाँ पर है सवाल, सवाल पूछा गया है कौन सा मजमून पसंद है, और यहाँ पर इस्तिफ़हामिया जुमला, अमरिया जुमला, फ़जाइया या फिर बयानिया जुमला। तो यहाँ पे इस्तिफ़हामिया की ही अलग अलग किस्में नहीं दी गई। अगर वैसा होता तो हम उसकी किस्मों में से हम हमें तलाश करना होता, लेकिन यहाँ पर सिर्फ जुमलों की किस्में पूछी दी गई है ऑप्शन में, और ये सवालिया निशान है, इसी से समझ में आता है कि ये इस्तिफ़हामिया जुमला है, यानी हमारा एक नंबर का ऑप्शन सही है। अगला है, मैं अगर मुल्क का वज़ीर आज़म बन जाऊँगा तब, तो यहाँ पे है एक्सक्लेमेशन मार्क है, यानी इसको इसे फ़जाइया अलामत कहते हैं। इस जुमले की किस्म पहचानी है तो फ़जाइया अलामत से भी हम समझ सकते हैं कि ये फ़जाइया जुमला है जिसमें ताज्जुब का इजहार किया गया हो, हैरत का इजहार किया गया हो, तो यहाँ पे दो नंबर का ऑप्शन सही है।
आगे, मैं ज़ैल में से नहीं जुमला की शनाख्त कीजिए। नहीं जुमला जिसमें ना करने का हुक्म दिया जाता हो, है ना, किसी काम के ना करने का हुक्म दिया जाता हो। जैसे कि वो दरवाज़ा ना खोले, बाहर सर्दी है। मैं हरगिज़ नहीं जाऊंगा। मैं तुम लोगों को छोड़कर कहाँ जाऊंगा? क्या तुम नहीं जानते वो ख़राब आदत है? तो देखिए यहाँ पर नहीं जुमले में वो दरवाज़ा ना खोले, बाहर सर्दी है, तो ये जो है ना किस दरवाज़ा ना खोलने का हुक्म दिया जा रहा है यहाँ पर, तो हमारा एक नंबर वाला ऑप्शन सही है। अगला सवाल है, ज़ैल के जुमलों में से मखलूत जुमले की शनाख्त करके सही मुतबादिल की निशानदही कीजिए। पहला है, मैं स्कूल पहुंचा ही था कि घंटी बजी। मैं स्कूल पहुंचा और घंटी बजी। मैं स्कूल पहुंचूंगा और घंटी बजेगी। मैं इस रोज़ाना स्कूल पहुंचता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मखलूत जुमला कहा गया है और मखलूत जुमला अभी हमने पढ़े कि मखलूत जुमला यानी ऐसा जुमला होता है जिसमें एक से ज़ायद फ़ेल होते हैं और एक फ़ेल का फ़िक्रा मानी मुकम्मल करने के लिए दूसरे फ़ेल के फ़िक्रे का मोहताज होता है। जैसे कि यहाँ पर है मैं स्कूल पहुँचा ही था कि घंटी बजी, तो ये जो है दोनों एक दूसरे पर जो है डिपेंड है, मुकम्मल नहीं होता है एक दूसरे के बगैर। तो यहाँ पर एक नंबर वाला ऑप्शन हमारा सही है। अगला है, ज़ैल में से मुरक्कब जुमले की शनाख्त करके निशानदही कीजिए। मुरक्कब जुमला बोला गया है, हमने देखे मुरक्कब जुमला यानी ऐसा जुमला जो कि दोनों भी अपने अपने दो, जिसमें दो फ़िक्रे होते हैं और दोनों भी अपना मानी पूरा अदा करते हैं। हमने अभी पढ़े हैं मुरक्कब जुमले की तारीफ़। तो देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है। बाज़ार में घड़ी बहुत अच्छी थी इसलिए मैंने ख़रीद ली। तो यहाँ पे इसलिए आ रहा है तो ये डिपेंड हो गया इसके अंदर। मैंने अच्छी घड़ी फ़ौरन ख़रीद ली, यहाँ पर दो जुमले नहीं हैं। मैंने वो घड़ी फ़ौरन ख़रीद ली क्योंकि वो मुझे पसंद, बहुत पसंद थी। यहाँ पर भी नहीं हो रहा है, वो मुझे बहुत पसंद थी, ये समझ में नहीं आ रहा है। वो घड़ी बहुत अच्छी थी और मैंने उसे फ़ौरन ख़रीद ली। तो यहाँ पर देखिए वो घड़ी बहुत अच्छी थी, ये एक फ़िक्रा है और मैंने उसे फ़ौरन ख़रीद लिया, ये भी एक मुकम्मल अपना मतलब पूरा करने वाला फ़िक्रा है। तो इस तरह से ये दो फ़िक्रे जो है इसमें आए हैं, इसलिए मुरक्कब जुमला हमारा चार नंबर का ऑप्शन होगा। अगला है, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल ना करो, ये जुमले की किस्म पहचानिए। नशावर चीज़ों का इस्तेमाल ना करो, यहाँ पर देखिए ये हमें हुक्म दे रहा है कि ना करे, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल ना करे। तो ये इस्तिफ़हामिया जुमला है, अमरिया जुमला है, मुफर्रद या शर्तिया है। यहाँ पे हुक्म हो रहा है, यानी हमारा ये दो नंबर वाला ऑप्शन सही है, अमरिया जुमला। इसी तरह के और भी सवालात, मश्की सवालात आपको दिए जा रहे हैं, आप उसे हल कीजिए, वीडियो पॉज कर कर आप उसे हल कर सकते हैं और इसी वीडियो के आखिर में उसकी आंसर की भी दी जा रही है, उसे उससे आप उसके जवाबात की तस्दीक भी कर सकते हैं।